छत्तीसगढ़ भर्ती परीक्षा 2019 छत्तीसगढ़ में 2000 जो 18 है उसमें भर्ती के लिए परीक्षा जो है 20 जुलाई 2019 को की जानी थी। इसके परीक्षा दिनांक जो है जारी कर दिया गया है और इसका परीक्षा से संबंधित जुड़े तथ्यों के बारे में जानेंगे। छत्तीसगढ़ भर्ती परीक्षा 2019 बिजली विभाग में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर जो है भर्ती की जानी थी और इसके लिए जो है परीक्षा दिनांक भी जारी कर दी गई है, लेकिन इसका एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है। आपके जितने भी डाउट है वो इसमें क्लियर हो जाएंगे और देखेंगे बिजली विभाग में डाटा एंट्री ऑपरेटर भर्ती परीक्षा से जुड़ी जानकारी इसमें देखेंगे। परीक्षा 20 जुलाई को किया जाना था और एडमिट कार्ड जो है अभी तक जारी नहीं किया गया है। परीक्षा kab hoga, इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो को अंत तक देखें और पूरी जानकारी ले। इस परीक्षा से जुड़े पूरे जानकारी इस वीडियो में बताई गई है। डाटा एंट्री ऑपरेटर भर्ती का परीक्षा जो है पहले जून में किया जाना प्रस्तावित था। ये भी एक ऑफिशियली डेट था। बिजली विभाग के Official website पर जो है जारी की गई थी कि यह परीक्षा जून में किया जाना है। इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर के कुल 670 पदों पर जो है भर्ती की जानी है।
यह एक संभाग वाइज वाइज जो है वैकेंसी जारी की गई थी। हर संभाग में जो है अलग अलग पद है, सभी को मिलाने पर कुल 670 पद हैं। इसके बाद बिजली विभाग के जो है Official website पर एक और नई डेट 20 जुलाई 2019 को उन्नीस को जो है परीक्षा दिनांक प्रस्तावित किया गया था और इसके लिए नोटिफिकेशन जारी की गई थी। आपने यदि अभी तक इसका नोटिफिकेशन नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, आप वहां से बिजली विभाग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। यह परीक्षा जो है दो बार डेट जारी किया जा चुका है और एडमिट कार्ड अभी तक जारी नहीं हुआ है। अभी एडमिट कार्ड का मामला जो है फंसते जा रहा है। इसका एडमिट कार्ड आपके ईमेल अकाउंट में भेजा जाना है। जी हाँ दोस्तों, यदि आपने इसका फॉर्म भरा है तो और परीक्षा दिलाना है तो आप अपने ईमेल अकाउंट को ज़रूर चेक करते रहें बीच बीच में। यदि आ, इसका जो एडमिट कार्ड है अगर तो आपके ईमेल अकाउंट पर पहले भेजा जाएगा। इसके अलावा जो है बिजली विभाग की एक और अन्य वेबसाइट है छत्तीसगढ़ स्टेट पावर कंपनी। इस वेबसाइट पर जो है इसको सबसे पहले अपलोड की जाएगी और आपके ईमेल अकाउंट में भी भेजा जाएगा। अब परीक्षा जो है 20 जुलाई 2019 को होना प्रस्तावित है और एडमिट कार्ड अभी तक जारी नहीं किया गया है, जबकि नोटिफिकेशन में एडमिट कार्ड जो है 15 दिन पहले यानी 5 जुलाई को जारी कर दिया जाना था। जी हाँ दोस्तों, जैसा नोटिफिकेशन में दिया गया है कि एडमिट कार्ड 15 दिन पहले जारी होना चाहिए था। परीक्षा 20 जुलाई को है, इसलिए 15 दिन पहले 5 जुलाई को एडमिट कार्ड जो है जारी कर देना चाहिए चाहिए था। बिजली विभाग का कहना यही था, लेकिन आज तो 13 जुलाई हो गया, लेकिन एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ। परीक्षा को एक ही सप्ताह बचा है और एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है। हो सकता है एडमिट कार्ड जो है परीक्षा एक सप्ताह बचा है तो जारी हो जाए। आप अपना ईमेल अकाउंट जो है चेक करते रहें और जो छत्तीसगढ़ स्टेट पावर कंपनी का वेबसाइट है उस पर भी आप जाकर चेक करते रहें। डाउट होने लगा है कि क्या यह परीक्षा 20 जुलाई को होगा या नहीं होगा, तो इस पर इसमें ध्यान देने बात है कि यह जो परीक्षा दिनांक है 20 जुलाई, यह एक संभावित परीक्षा दिनांक है। नोटिफिकेशन को आपको एकदम क्लियरली पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो 20 जुलाई का परीक्षा दिनांक है यह संभावित है। जी हाँ दोस्तों, इसमें क्लियर नहीं कहा गया है कि ये जो परीक्षा है 20 जुलाई को ही कराया जाएगा और एडमिट कार्ड जो है 15 जुलाई को जारी किया जाएगा। इसमें कहा गया है कि 20 जुलाई को परीक्षा प्रस्तावित है और उससे 15 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। लेकिन चूँकि 20 जुलाई को होना है परीक्षा और आज 13 जुलाई हो गया है तो एडमिट कार्ड तो जारी हुआ ही नहीं है। किसी के ईमेल अकाउंट में जो है इसका एडमिट कार्ड का नोटिफिकेशन आया ही नहीं है, नहीं वेबसाइट पर जो है इसकी कोई जानकारी दी गई है। इसलिए यह परीक्षा लगता है कि कुछ समय के लिए टाल दी गई है, लेकिन इसके बारे में कोई भी जानकारी, ऑफिशियली जानकारी नहीं दी नहीं दी गई है कि यह परीक्षा टाल दी गई है। पहले भी जो है जून में किया जाना था और उसके लिए भी कोई नोटिफिकेशन फिर से जारी नहीं की गई थी कि यह परीक्षा चेंज हो गया है। ये जो बिजली विभाग है यह एक संभावित डेट दो है जो है दे रहा है, क्लियर ही नहीं कर रहा है कि इस दिन आपका एग्ज़ाम किया जाएगा। एडमिट कार्ड पहले पंद्रह दिन जारी होना था, पहले में भी पंद्रह दिन पहले जारी होना था और इस बार भी पंद्रह दिन पहले जारी होना था, लेकिन जारी ही नहीं हुआ तो यह परीक्षा किसी और तारीख को जारी किया जा सकता है या आयोजन किया जा सकता है। इसके बारे में कोई भी अपडेट जो है बिजली विभाग के Official website पर मिल जाएगी। यदि इसके बारे में कोई भी अपडेट आता है तो आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। इसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल के नोटिफिकेशन और सब्सक्राइब बटन को दबा दें और इससे जुड़े अन्य जानकारी ले सकते हैं। आप अपना तैयारी तैयार चालू रखें। यह परीक्षा एग्ज़ाम जो है कुछ समय के लिए टाल दी गई है। 20 जुलाई को यह परीक्षा नहीं होगी, नोटिफिकेशन के आधार पर नहीं होगी और हो भी सकता है क्योंकि अभी एक सप्ताह बचा है इसका एडमिट कार्ड जारी होने के लिए। हो सकता है पाँच दिन पहले एडमिट कार्ड जारी करें। ये जो जानकारी है नोटिफिकेशन में दिए गए तथ्यों के आधार पर आपको बताई गई रही जा रही है। आप इसका नोटिफिकेशन जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यदि इसमें जो जानकारी आपको बताई गई आपको अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आगे के नोटिफिकेशन या जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब बटन के बगल में स्थित नोटिफिकेशन के बटन को प्रेस कर दिए रहे हैं ताकि जब भी इससे जुड़े वीडियो अपलोड की जाए तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो जाए।
धन्यवाद।